हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ नेक डिज़ाइन। और ये जो नेक डिज़ाइन है ना, इसमें हम बुकरम या पेपर pasting का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, इसको हम बनाएंगे तिरछी पट्टी से। तो सबसे पहले ये पेपर लिया हुआ है मैंने, इसके ऊपर ना हम एक आइडिया के लिए नेक को कट करेंगे। तो ये जो पेपर है ना, इसकी जो चौड़ाई है मैंने सोलह इंच ली है, इसकी लंबाई मैंने ली है ग्यारह इंच। तो इसको सबसे पहले इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे। यहाँ से हम नेक की चौड़ाई रखेंगे साढ़े तीन इंच और कटेगा ना जो ये पौना एक इंच का, यहाँ पे एक और निशान। इसके बाद जो हमारा दूसरा निशान लगेगा वो लगेगा दो इंच पर और फिर पौना एक इंच का एक और निशान। अब नीचे से किस तरीके से लेना है, नीचे से जो लेंथ लेनी है लंबाई, वो एक चार इंच पे निशान, फिर पौना एक इंच की गैप, फिर दो इंच की गैप, फिर पौना एक इंच की गैप। अब हमने ना इसमें गोलाई लगानी है, तो पहले हम बॉक्स बना लेते हैं, उसके ऊपर हम गोलाई लगाएंगे। तो पहले इस निशान की गोलाई लगा लेते हैं हम, फिर इस वाले निशान की लगा लेंगे। यहाँ से भी ना हम दो दो इंच का ले लेते हैं गैप। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने निशान लगा लिया। वैसे ये ना पेपर है, अगर ये बुकरम होता ना और मैं इसका गला काटती तो एक मुझे ये वाला चाहिए होता और एक ये वाला चाहिए होता। ये वाला जो बीच का है ना, इस पे हमारी पट्टियाँ लगेंगी, तो ये वाला हमें चाहिए नहीं। ये वैसे जो हमने सूट में खाली ही रखना है, इसके बदले हमारी लगेंगी पट्टियाँ। वैसे ये पेपर है, पर हमने एक आइडिया के लिए ये नेक बनाया है, ऐसा हमने ये नेक चाहिए नहीं क्योंकि हमने तिरछी पट्टी लगानी है इनके बदले। तो हमने ना अभी चाहिए पट्टियाँ लगाने के लिए ये वाला बीच का, इस पेपर को हम निकाल लेंगे थोड़ा थोड़ा यहाँ पर मार्जिन छोड़ते हुए। वैसे ये टोटल मैं बता दूँ कि कितने पे आया है नेक, इसका जो लास्ट वाला राउंड है ना, ये देखिए सिक्स इंच पे आया है। और हमारा जो kurti का शोल्डर है ना वो है साढ़े सात इंच और ये सिक्स इंच पे आएगा लास्ट वाला नेक इसका। तो हम किस तरीके से काटेंगे, ये वाले बीच का पीस चाहिए हमने पेपर का, तो इसमें हम क्या करेंगे, हाफ इंच मार्जिन यहाँ पे लेंगे, हाफ इंच मार्जिन यहाँ पे, जो कि ये वाला जो मार्जिन हम ले रहे हैं ना, ये हमारे नेक में दब जाएगा और हमें सिर्फ इतना ही शो होगा वो पट्टियाँ जो लगाएंगे। तो चलिए कटिंग कर लेते हैं।
इसका हमने काम नहीं है, इसका हमने काम है, क्योंकि हमारी जो kurti है ना उस पर ये वाली शेप लगानी है हमको, और इसका काम है। इस पर तो हमारी पट्टियाँ लगेंगी, पट्टियाँ लग जाएंगी, तो इसको संभाल के रखना है अभी। तो ये देखिए मेरी kurti है जो कि डबल फोल्ड से है। इसमें हम neck कट कर लेते हैं, इस तरीके से रखेंगे, बराबर से मिलाएंगे और अपनी शेप दे देंगे। जो निशान मैंने अभी लगाया है, कटिंग इस पे नहीं करेंगे, थोड़ा इसके आगे से करेंगे, पाव पाव इंच इसके आगे से करेंगे, मतलब एक इंच का भी चौथा हिस्सा, जो कि हमारी सिलाई में दब जाएगा ये कपड़ा। तो फ्रेंड्स इसको हम क्या करेंगे, उल्टे साइड से ना इसको इस तरीके से हम फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। पहले छोटे-छोटे कट लगा लेंगे ताकि ये अच्छे से फोल्ड हो जाए। तो ये छोटे-छोटे मैंने कट लगा लिए हैं ताकि फोल्ड हो जाए, और ये हम इसको सीधे साइड पे ही फोल्ड करेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली और सीधे साइड से ही लगाई है। अब हमने ना क्या करना है, जो ये वाला paper है ना, ये वाला इस तरीके से सेट होगा, यहाँ पे इस तरीके से ऊपर करके यहाँ पे ऐसे सेट होगा। उससे पहले इसमें क्या करना है, हमने पट्टियाँ लगानी है। तो पट्टियाँ ना मैंने इस तरीके से बनाई हैं, इस तरीके से मैंने पट्टी बनाई है। दो इंच चौड़ा मैंने कपड़ा लिया था, उसको फोल्ड करके सिलाई लगाई और इसको पलटा के और यहाँ पर जो सिलाई वाला ये निशान है यहाँ पर आ गया और इसको अच्छे से प्रेस कर लिया। इसकी ना हम जितनी चौड़ाई हमारे paper की है ना, मतलब उसकी चौड़ाई तीन इंच है, तो इसकी भी तीन तीन इंच की हम पट्टियाँ कट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब ना ये, ये वाला जो हमारा neck है ना, हमने ना ग्यारह पट्टियाँ कट की हैं और ये जो neck है ना, सबसे पहले बीच में एक सेंटर में हम इसको सेट करेंगे। फिर जितनी भी गैपिंग जैसे आपको लगती है उस हिसाब से सही लगे उस तरीके से ना इसको सेट कर देना है। मैं ग्लू से पहले चिपका लूँगी, बाद में स्टिच कर दूँगी। तो ये देखिए मैंने ना अच्छे से इसको चिपका दिया है, सेट कर दिया है। और यहाँ पे ना थोड़ा सा बड़ा कपड़ा लगाया है मैंने फोल्ड करके, क्योंकि कई लोगों को ना ऐसा लगता है कि उनके इस तरीके के neck में शोल्डर जॉइंट में परेशानी होती है, तो इस तरीके से लगा दोगे तो कोई भी परेशानी नहीं होगी। चलिए इन पे पक्की सिलाई लगा लेते हैं हम।
तो फ्रेंड्स अब इस पे जो हमने तिरछी पट्टी से नेक बनाना है ना, तो ये देखिए इस तरीके से आपको तिरछी पट्टी रेडी करनी है। तिरछी पट्टी का क्या फ़ायदा होता है कि जो गोल जगह रहती है ना, वहाँ पे बिल्कुल आसानी से लग जाती है। मैंने किस तरीके से बनाया है, ढाई ढाई इंच चौड़ी मैंने पट्टियाँ कट कर ली, तिरछी पट्टियाँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से इनकी जो चौड़ाई है ढाई इंच है। यहाँ से पहले फोल्ड किया मैंने और यहाँ से फोल्ड किया और ना इसको प्रेस करती गई पूरी पट्टी को पहले दोनों तरफ से फोल्ड करके, फिर इनको इस तरीके से सेंटर से मैंने फोल्ड किया ताकि बिल्कुल बराबर आ जाए। और इसको अच्छे से ना पानी डाल डाल के मैंने प्रेस कर लिया। अब इसको हम इस तरीके से लगाएंगे। ये देखिए ये जो थोड़ा थोड़ा मार्जिन है ना, जो हमने सिलाई लगाई हुई है, इसी को इस तरीके से अंदर डालते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे पूरे में। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस तरीके से मैंने लगा लिया है। अब इसको ना नेक पे सेट करेंगे। ये देखिए सेंटर से सेंटर मिलाएंगे और इस तरीके से ना ये हमारा सीधा साइड है ना, तो इसको हमने सीधे साइड पे ही पिन अप कर देना है, बिल्कुल सेंटर करके। तो इस तरीके से इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा चढ़ाते हुए kurti के ऊपर, और अब हम पहले हाफ की यहाँ से सिलाई लगाएंगे, फिर यहाँ से हाफ की। अब यहाँ पे भी सिलाई लगा लेंगे इसके हाफ में भी। तो फ्रेंड्स पूरा स्टिच हो गया है हमारे नेक में। अब इसमें ना यहाँ पे भी हमने तिरछी पट्टी लगानी है, तो ये देखिए इस तरीके से रखेंगे। तो फ्रेंड्स ये उल्टे साइड से भी आप देख सकते हैं इसकी नेक की फिनिशिंग। ये जो paper है ना इसको हम निकाल लेंगे।
तो फ्रेंड्स अब ना कुछ इस तरीके से ना हम फैब्रिक बटन लगा लेंगे। मैं बटन इसलिए लगा रही हूँ थोड़ा सा नया लुक, क्योंकि ये design पहले भी बनाए हैं, बट इस design की खास बात ये है कि ये हमने विदाउट buckram बनाया है। और यहाँ पर ना आप चाहें तो मोती भी लगा सकते हैं। मैं फैब्रिक बटन लगा रही हूँ, तो बिल्कुल सेंटर में ना इस तरीके से ये सुई धागे से कर लेना है। तो इस तरीके से करके ना हम पूरे में इस तरीके से बटन लगा लेंगे। तो ये देखिए पूरे बटन मैंने लगा लिए हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से बहुत ही सुंदर आपका design आसानी से बन जाएगा। और इसमें सबसे बड़ी बात यही है कि ये हमने विदाउट buckram बनाया है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.